Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, TCS Tata consultancy systems की ओर से गाइस मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस यहाँ पे साथ में इसके साथ साथ अगर देखिएगा तो कंपनी की ओर से twenty four rupees पर इक्विटी शेयर का जो कि फाइनल डिविडेंड है, इसका रिकमेंडेशन किया गया है, यहाँ पे मतलब रिकमेंड किया गया है, जो कि जब कंपनी का twenty eighth annual general meeting होगा तब जो है इसका अप्रूवल दिया जाएगा। जिसका यहाँ पर अभी रिकमेंड किया गया है twenty four rupees पर इक्विटी शेयर का। तो हम चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे। जैसा कि देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर स्क्रीन पे आ चुके हैं, कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स आपको शो कर रहा होगा, करोड़ में नंबर्स दिए गए। अगर हम यहाँ पे इनकम की बात करें तो sixty thousand three hundred thirty seven crore का इनकम है, जबकि पिछले क्वार्टर में fifty eight thousand seven hundred forty nine crore का इनकम था। और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में, मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में अगर देखिएगा तो fifty one thousand five hundred seventy two crore का इनकम था। इनकम इस बार गाइस कंपनी का quarter on quarter, year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस की बात की जाए forty four thousand nine hundred forty six crore का है, जो कि पिछले क्वार्टर और पिछले साल के कंपेयर में इनकम के अकॉर्डिंग एक्सपेंस में भी इंक्रीज हुआ है, क्योंकि गाइस यहाँ पे इनकम में इंक्रीज हुआ तो यहाँ पे एक्सपेंसेस भी इंक्रीज की है। अगर हम प्रॉफिट्स देखेंगे यहाँ पे तो eleven thousand four hundred thirty six crore का पिछले क्वार्टर में ten thousand eight hundred eighty three crore था और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में ninety nine hundred fifty nine crore का प्रॉफिट था। प्रॉफिट भी quarter on quarter, year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस कंपनी का यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, ईपीएस जो कंपनी का निकल के आया है thirty one point one four rupees का ईपीएस है, जो कि ईपीएस में भी यहाँ पे इस बार इंक्रीज किया। अब यहाँ पे हम लोग सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी जो है यहाँ पे बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज और इंश्योरेंस, फिर है manufacturing, retail and consumer business, communication, media and technology, life science and health care और अदर्स, इन सभी जगह से कंपनी रेवेन्यू जनरेट करता है, जो कि बहुत ही शानदार इस बार ग्रोथ करता हुआ नजर आया है। अगर हम लोग इसका स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो गाइस नंबर करोड़ में दिए गए। इनकम fifty one thousand two hundred thirteen crore का है, जबकि पिछले क्वार्टर में fifty thousand eight hundred thirty three crore था और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में forty four thousand four hundred forty crore का इनकम था। Income quarter on quarter, year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रही है। एक्सपेंस कंपनी का thirty eight thousand one hundred sixty eight crore का, जो कि एक्सपेंस जो इस बार अगर देखिएगा तो एक्सपेंसेस इनकम के अकॉर्डिंग एक्सपेंसेस इस बार क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट्स में गिरावट आई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉफिट में जो है सो गिरावट आएगी, क्योंकि यहाँ पे एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ है और ये एक्सपेंसेस बढ़ाएगा। यहाँ पे अदर एक्सपेंसेस देखिएगा तो ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया है। इसके साथ साथ कंपनी का यहाँ पे एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस भी बहुत ज़्यादा इस बार कंपनी ने पे किया है, इसके कारण यहाँ पे प्रॉफिट में गिरावट आई, जो कि नाइन्टी एट हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला, जबकि पिछले क्वार्टर में ten thousand six hundred fifty nine crore का प्रॉफिट था और मार्च ट्वेंटी टू क्वार्टर में ninety seven hundred ninety five crore का प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस की बात करें तो twenty six point seven nine rupees का पिछले क्वार्टर से यहाँ पे आ, देख सकते हैं तेजी देखने, गिरावट देखने को मिला, लेकिन पिछले साल से यहाँ पे माइनर सा ग्रोथ हुआ। मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो स्टैंडर्ड में कंपनी का जो रिजल्ट आया है एवरेज देखने को मिला, लेकिन कंसोलिडेटेड रिजल्ट जो बहुत ही शानदार देखने को मिल रही है। तो गाइज अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.